नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum नई सुभा के आडियो प्रडिक्शन के कोर्स के साथ मैं हूँ अली खान तरीम आज के इस लेसन में हम आडियो फाइल्स को MP3 में कनवर्ट करना सीखेंगे अक्सर ऐसा होता है कि हमारे पस मुख्लिफ फार्मेट की फाइल्स आ रही होती है जिनको हम गोल वेफ फे ब्राउस करना चाहते है या जिनको हम MP3 फार्मेट में कनवर्ट करना चाहते है तो एट टाइम्स हमें बहुत जादा चैलेजिस का सामना करना पड़ता है खास तोर पे जब हम अपने फोन से रिकॉर्ड करते हैं या WhatsApp की ओडियो को हम MP3 में कनवर्ट करना चाहते हैं क्योंकि बहुत सारे फार्मेट ऐसे होते हैं जिनको हर प्लेयर सपोर्ट भी नहीं करता तो आज हम इस लेसन में टूटल ओडियो MP3 कनवर्टर के थुरू फाइल्स को कनवर्ट करना सीखेंगे तो टूटल ओडियो MP3 कनवर्टर आपको हर उस वेबसाइट से मिल जाएगा जिस वेबसाइट पर IT से रिलेड़ेड़ सॉफट्वेस प्रोवाइड किये जाते हैं हमने वक्त को बचाने के लिए अल्वेड़ी अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया है तो आएए कनवर्जन शुरू करते हैं यहां पे हम ओपन करने के बाद टैब प्रेस करेंगे अच्छा टोटल ओडियो MP3 कनवर्टर हमें दो आप्शन्स देता है या तो हम सिंगल फाइल को कनवर्ट कर दे या हम पूरा फोल्डर कनवर्ट कर दे तो अभी हम सिंगल फाइल को कनवर्ट करते हैं अट फाइल पे मैंने स्पेस बार प्रेस किया तो इसने ये डायलोग बॉक्स दिया यहां पे हम शिफ्ट टैप करेंगे मैंने डाउनलोड में एक MP4A की फाइल डाउनलोड करके रखी है तो हम उसको कनवर्ट करते हैं यहाँ बे मैंने एंटर किया और टैप कर रहा हूं और कनवर्ट पिटन पे आके स्पेस पार प्रेस करूंगा तो जब इसने फाइल कनवर्ट कर दी तो हमें यह उस फोल्डर पे ले जाएगा जहां पे इसने फाइल कनवर्ट की है और यह फाइल इसने MP3 में कनवर्ट कर दी इसको हम यहाँ से प्ले करके देख लेते हैं पाकिस्तान में लॉक्डाउन लाजिम हो चुका था तहरीर नुस्र चावेद अभी हमने सिंगल फाइल को M4A से MP3 में कनवर्ट किया और अब हम फोल्डर को कनवर्ट करते हैं टैप करने के बाद एट फोल्डर पे हम गया है सो हमने DLP फोल्डर को स्लैक किया आगे टैप प्रेस करते हैं तो हमारा यह फोल्डर एड हो गया है आगे प्रेस करते हैं टैब इसने कहा कनवर्ट बटन लेकिन कनवर्ट बटन के बाद मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूं अब यह हम से पूछा है कि जो आप कनवर्ट कर रहे हैं फाइल वो किस में होना चाहिए तो बाइ डिफॉल्ट यहां पे MP3 सेलेक्ट हुआ होता है लेकिन अगर हम चाहें तो इसके फॉर्मेट चेंज भी कर सकते हैं तो हम इसको MP3 पे कर देते हैं और अब हम कनवर्ट बटन दबादेंगे और यह कनवर्ट होने के बाद आपके बाइ डिफॉल्ट फोल्डर डॉकुमेंट्स में चलागा और यह वह सारी फाइल है जो हमने कनवर्ट की थी और यह हमारे डॉकुमेंट्स में आगए हैं तो आज के लेसन में हमने सीखा के मुख्तर फॉर्मेट की फाइल्स को MP3 में हम कैसे कनवर्ट करते हैं जिसके लिए हमने टोटल आडियो MP3 कनवर्टर की मदद हासिल की तो इसी के साथ हमारा आज का लेसन अपने अखताम पे पहुँचा अगले लेसन के साथ आपसे जल्द मुलाकात होगी तब तक के लिए अलाहाफ़ज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए तक की जड़े टार के लिए गया जाए गयावज